तो आप लोग ने दिवाली वाली लास्ट एपिसोड में जैसे कि देखा था कि भाई यार यहाँ पे SHINCHAN और SHINCHAN के दोस्त लोग FRANKLIN भैया का घर साफ कर रहे थे और पूरे तरीके से साफ कर देते हैं। उसके बाद FRANKLIN भैया जाते हैं कुछ शॉपिंग करने के लिए, जिससे यार FRANKLIN भैया दिवाली के लिए बढ़िया बढ़िया कपड़ा खरीदते हैं। उसके बाद FRANKLIN भैया जाते हैं लाइट खरीदने के लिए, क्योंकि यार दिवाली में लाइट ही तो लगाते हैं घर में, तो लाइट खरीदते हैं। उसके बाद लास्ट में जाते हैं पटाखा खरीदने के लिए, जो बहुत सारे पटाखे मतलब रॉकेट, बॉम्ब, अलग अलग तरीके की चीजें खरीदते हैं। तो गाइस आज के एपिसोड में देखने वाले हैं कि भाई यार दीपावली के टाइम भाई यार और क्या क्या चीजें होने वाली है, तो बहुत ही मजा आने वाला है ये एपिसोड में। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। चलो तो गाइस यार मैंने यहाँ पे लाइटें लगा दी है, मतलब कि गाइस यार यहाँ पे मैंने सभी लोगों को काम दे दिया है घर में लाइट लगाने की, क्योंकि आपको पता ही है कल के दिन मैं लाइट लेके आया था। और यार देखो मैंने गाइस यार हर एक जगह लाइट लगाई है और गाइस यार पानी के अंदर भी लाइट लगाई है, मतलब कि रात में जब गाइस यार अंधेरा होगा ना और जब मैं लाइट ऑन करूंगा तो गाइस यार आपको तो गाइजर आप देखते रह जाएंगे, क्योंकि गाइजर पानी का जो रिफ्लेक्शन आएगा लाइट से बहुत ही कमाल आएगा। और यहाँ पे गाइजर लाइट भी फिट हो चुकी है। ओए तुम लोग ने लाइट लगाया ना भाई यार, मसाओ लाइट लग गया क्या? हाँ FRANKLIN भैया लाइट तो लग गया। ओके मसाओ यार लाइट लगा दिया है। और यहाँ पे नैनी तुम लाइट लगा दी क्या? चलो गाजर नैनी भी यहाँ पे लाइट लगा दी है। मैंने गाजर सारे के सारे बच्चों लोग को लाइट लगाने का काम दिया हुआ है। भाई यार ये लोग खेलते रहते हैं, इसलिए यार मैंने लाइट लगाने का काम दिया है। कजामा लाइट लग गया क्या? हाँ FRANKLIN भैया मैंने लाइट लगा दिया। चलो बढ़िया है, मतलब कि नीचे यार हर जगह लाइट लग चुकी है। चलो आ जाओ ऊपर जाके देखते हैं कि ऊपर यार वो लाइट लगा भी रहा है कि नहीं, और SHINCHAN लाइट लगा रहा है कि नहीं आ रहा है। भाई SHINCHAN और वो लाइट लगा दिए क्या? वो तो यहाँ पे लाइट लगा रहा है। SHINCHAN तुम तुम क्या कर रहे हो? अरे FRANKLIN भैया मैं सबको देख रहा हूँ, मतलब कि लीड कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कहाँ लाइट लगेगा, मतलब कि तू कुछ नहीं कर रहा है क्या? FRANKLIN भैया मालिक थोड़ी ना कुछ करते हैं। भाई सच में यार ये SHINCHAN का बच्चा ना कभी नहीं सुधरेगा। तुझे नहीं पता क्या भाई, तुझे भी मैंने काम दिया था करने के लिए। अरे क्या काम दिया था मैं तो भूल गया। अरे यार SHINCHAN भूल गया। गाइस मैंने SHINCHAN को कहा था कि भाई यार गेट में भी गाइजर लाइट लगा देने के लिए, देखो गेट में लाइट नहीं लगा है। और गाइजर यहाँ पे लाइट नहीं लगाने के लिए कहा था, क्योंकि देख रहे हो इस जगह पे भी गाइजर लाइट नहीं लगा हुआ है। भाई देखो यार पेड़ पौधे में भी लाइट लग जाते तो कितना मजा आता। अरे FRANKLIN भैया लेकिन सारी लाइट खत्म हो चुकी है, अब बताइए क्या करें? क्या सच में सारी लाइट खत्म हो गई? अरे वो हाँ भैया हम लोग ने हर जगह लाइट लगा दी तो सारी लाइट खत्म हो गई। अच्छा यार ऐसी बात है क्या? मतलब कि तुम लोग कहाँ कहाँ लाइट लगाए हो? क्या छत में भी लाइट लगा दी है? हाँ FRANKLIN भैया छत चढ़ के देखिए, हम लोग ने छत में भी लाइट लगाई है। ओके गाइजर चलो आ जाओ छत में चढ़ के देखते हैं। अरे यार यहाँ पे देखो छत में भी गाइजर लाइट लगी हुई है, ग्रीन ग्रीन देखो, मतलब कि गाइजर सच में यहाँ पे बच्चे लोग ने तो बहुत ही अच्छा काम किया है। देख रो गाइजर छत में भी अच्छे तरीके से लाइट लगा दी गई है। इसका ये मतलब है कि हमारा पूरा का पूरा घर गाइजर रात में जल उठेगा, मतलब कि चमक उठेगा। भाई चलो गाइजर लाइट तो लग चुकी है, अब बताओ क्या काम बचा है। हम लोग ने गाइजर लगता है दीपावली का सारा का सारा काम कर दिया है, अब नहीं लगता कि कुछ बचा हुआ है। अरे FRANKLIN भैया एक काम बचा हुआ है। अरे क्या SHINCHAN?
अरे फ्रैंकली भैया, हम लोग अपनी गाड़ी में दीपावली का लाइट नहीं लगाएंगे क्या? अरे हाँ गाइस, आप लोगों को नहीं पता बट गाइस हम लोग अपनी गाड़ी को भी यार दीपावली के लाइट से यार रंगने वाले हैं। मतलब कि गाइस हमारी गाड़ी में भी लाइटें जलेगी, वो लाइट लगाएंगे। भाई SHINCHAN तुमने तो अच्छा आइडिया दिया है भाई, मैं तो भूल ही गया था। भाई अपनी गाड़ी में जब यार हम लोग आरजीबी लाइट लगा देंगे तो हर टाइम गाइस हमारी गाड़ी का कलर चेंज होगा। और भाई सोचो दीपावली में गाइस हमारी गाड़ी कितनी कमाल की लगेगी और कितनी यूनिक दिखेगी। हाँ FRANKLIN भैया, और एक और चीज बचा है। अच्छा लाइट के अलावा और क्या बच गया, मैं भूल रहा हूँ कुछ क्या? भाई मैंने कपड़े ले लिए, पटाखे ले लिए, लाइटें भी लगा दी और भाई मैं गाड़ी में भी लाइट लगाने जा रहा हूँ, अब क्या बच गया? अरे FRANKLIN भैया पेट पूजा, हम लोग को खाना नहीं खिलाएंगे क्या? भूख लग रहा है, सुबह से काम करा रहे हैं। अच्छा भाई तुम लोग को भूख लगा हुआ है, चलो ठीक है एक काम करते हैं, मैकडोनल्ड्स चलते हैं और सबके लिए बर्गर खरीदते हैं और तुम सब लोग बर्गर खाना। अरे वाह FRANKLIN भैया चलिए ठीक है। हाँ फिर हाँ भैया बर्गर खाएंगे। अरे तो चलो इंतजार किस बात का, जल्दी से आके तुम सब लोग गाड़ी में बैठो, जल्दी से निकलते हैं। चलो गाइस यार यहाँ पे सारे के सारे बच्चे लोग भाई साहब गाड़ी में बैठे हुए बहुत ही गाइस दिक्कत से बट यार बैठ गए और हमारा घर यार पूरे तरीके से रात में चमक उठेगा। मतलब कि बस शाम तो होने दो दोस्तों, मुझे बस इंतजार है शाम होने का, जिससे यार हम लोग चेक कर पाएंगे कि हमारी सारी की सारी दीपावली की लाइट जल भी रही है कि नहीं। अब SHINCHAN हम लोग को यार बस अपनी गाड़ी में गाइस लाइट को फिट कराना है। हाँ FRANKLIN भैया, उसके बाद हम लोग दीपावली के लिए एकदम तैयार हैं। हाँ SHINCHAN, एक दिन बाद ही दीपावली है और हम लोग को दीपावली एकदम धूमधाम से मनाना है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि इस बार कोई भी दिक्कत ना हो। मतलब कि गाइजर मैं चाहता हूँ कि इस साल वाला दीपावली सबसे बेहतर हम लोग का जाए, इसीलिए गाइजर मैं यहाँ पे कोई भी गलती नहीं चाहता। तो चलो तो गाइजर एक काम करते हैं, हम लोग पहले गाइजर चलते हैं अपनी गाड़ी में लाइट लगवाते हैं, उसके बाद पेट पूजा करेंगे। SHINCHAN पहले काम करना जरूरी है। अच्छा ठीक है FRANKLIN भैया, उसके बाद हम लोग खाना खा लेंगे। हाँ SHINCHAN अब हुआ ना बात, उसके बाद हम लोग खाना खाएंगे। तो चलो तो गाइस यार सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं भाई अपनी गाड़ी में लाइट लगवाने के लिए। भाई कहाँ कोई जगह है क्या लाइट लगवाने का? भाई मुझे दुकान ही नहीं मिल रहा वो लाइट लगवाने वाला, कहाँ गया कहाँ गया वो दुकान जो गाइस यार गाड़ी में मॉडिफाई करता है? भाई यहाँ पे तो नजर ही नहीं आ रहा। भाई SHINCHAN कहाँ लगेगा यार लाइट, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। अरे FRANKLIN भाई काम करिए ना, सिमियोन के स्टोर में चलिए, वो कर देगा। हाँ भाई साहब सिमियोन के पास तो बेहतरीन मैकेनिक होता है। भाई अगर बेनी वहां पे हुआ ना तो बेनी गाइजर हमारी गाड़ी को भाई पक्का यार आरजीबी कार में बदल देगा, मतलब कि गाइजर हमारी गाड़ी में लाइट लगा देगा। तो चलो गाइजर भाई सड़क छाप वाले मैकेनिक के छिड़वाने से अच्छा है गाइजर जहां से हम लोग गाड़ी खरीदे ना वहीं से यार अपनी गाड़ी का मॉडिफाई कराते हैं। मतलब कि भाई साहब पता है सड़क छाप कराने पर ना नुकसान भी हो सकता है, अगर वायर वायर जल गई ना तो पूरी गाड़ी यार हमारी फूक जाएगी, वो हम लोग नहीं चाहते हैं। इसीलिए चलो सिमियन के स्टोर में चलते हैं भाई। लेकिन यार SHINCHAN वो पैसा बहुत ही ज्यादा चार्ज करता है। अरे क्या करे FRANKLIN भैया, लेकिन काम भी तो करके अच्छा देता है ना। बात तो सही है SHINCHAN, काम तो बेहतरीन करता है, अब थोड़ा पैसा ले भी ले तो क्या ही फर्क पड़ता है। ये देखो दोस्तों फाइनली हम लोग आ चुके हैं बेनी की शॉप में। बेनी मुझे तुमसे जरूरी काम है। अच्छा हुआ तुम यहीं पे मुझे मिल गए।
अरे FRANKLIN, तुम और तुम्हारे सारे के सारे दोस्त लोग, हैप्पी दीपावली तुम सबको। और FRANKLIN, दीपावली की तैयारी कैसी चल रही है? अरे यार बस बढ़िया ही चल रही है, अपना बताओ। अरे FRANKLIN, हम लोग ने दीपावली के टाइम में अपनी गाड़ी के सेल बढ़ा दिए हैं, मतलब कि हर गाड़ी में 20% डिस्काउंट है। तो तुम्हें कोई सी गाड़ी पसंद आ रही है तो तुम ले सकते हो, 20% डिस्काउंट है। 20% डिस्काउंट? दोस्तों यहाँ पे तो बहुत सारी गाड़ी है। मैं सोच रहा हूँ गाइजर यहाँ पे ना स्पोर्ट्स बाइक खरीदूं। देख रहे हो गाइजर कितनी कमाल की लग रही है स्पोर्ट्स बाइक, ये सोच रहा हूँ। बट यार दिक्कत ये है ना कि इसमें मैं अकेला ही चला पाऊंगा, SHINCHAN नहीं बैठ पाएगा। अरे मैं बैठ लूंगा टंकी में, और अगर मैं स्पीड में गया ना तो SHINCHAN उड़ जाएगा टंकी से, इसलिए यार मैं नहीं ले रहा। लेकिन दोस्तों कमेंट करके बताना कि ये दीपावली में क्या यार मुझे ये स्पोर्ट्स बाइक लेनी चाहिए। भाई खूबसूरत तो यार बहुत है, बट गाइस यार अभी तो यार हम लोग कोई और काम से आए हैं। भाई यार सिमियोन, मुझे तुमसे एक बहुत ही जरूरी काम है। भाई दीपावली के टाइम में ना मुझे अपनी गाड़ी में लाइटें लगानी है, आरजीबी लाइट। अच्छा ऐसी बात है, बेनी कर देगा ना, बेनी हो जाएगा। जी सर हो जाएगा, मेरे लिए तो ये चुटकी भर का काम है, मैं, मैं तुरंत करके दे देता हूँ। अच्छा तुरंत हो जाएगा क्या? जी सर ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, रुकिए मैं अभी करके देता हूँ। दोस्तों ये देखो यार बेनी गाजर लग चुका है काम पे, और गाजर ये देखो गाड़ी के नीचे जाकर के भाई हमारी सारी की सारी लाइटें फिक्स कर रहा है। अब देखते गाजर भाई हमारी यार गाड़ी में कैसी लगती है आरजीबी लाइट। बस यार एक बार लग जाए बस। ए, काम हो गया सर, आप चेक कर सकते हैं, मैंने आरजीबी लाइट फिट कर दी। क्या सच में तुमने आरजीबी लाइट फिट कर दी? चलो गाजर चेक करते हैं अपनी गाड़ी में आरजीबी लाइट फिट हुई कि नहीं हुई। लेट्स गो यार, बैठते हैं और देखते हैं। भाई साहब ये क्या, हमारी गाड़ी में तो गाइजर सच में भाई लाइट फिट हो चुकी है। देख रहे हो गाइजर हमारी लाइट हर टाइम अलग अलग चल रही है, मतलब ग्लो कर रही है। भाई ये यार हम लोग ने खतरनाक दीपावली की मॉडिफिकेशन कराई अपनी कार में। भाई ऐसी मॉडिफिकेशन तो कोई भी नहीं कराया अपनी गाड़ी में। भाई देख रहे हो गाइजर हमारी गाड़ी हर समय गाइजर कलर चेंज कर रही है, मतलब कि गाइजर आरजीबी लाइट भाई अपना काम अच्छे से कर रही है। आ जाओ SHINCHAN और भाई SHINCHAN के दोस्त लोग, अब चलते हैं। फाइनली गाइजर आखिरी काम भी हो चुका है और रात होने वाली है। अब गाइजर घर जाके देखते हैं कि भाई हमारा यार घर लाइट में कैसा चमक रहा है। और यार दोस्तों कैसा लग रहा है हमारी गाड़ी आरजीबी लाइट के साथ। अरे कमाल लग रहा है फ्रैंकली भाई, सच में एक नंबर, एक नंबर ना मुझे लगा था। शुक्रिया बेनी और शुक्रिया सिमियोन। अरे सर कैसी बात कर रहे हैं, हम लोग आपकी सेवा के लिए हैं। और अगर आपको कोई काम हो तो जरूर बताइएगा सर, और भूलिएगा मत 20% डिस्काउंट चल रहा है, गाड़ी लेना है तो जल्दी ले लीजिए। ठीक है सिमियोन, मैं इसके बारे में सोचूंगा। आ जाओ यार सब लोग, आके जल्दी गाड़ी में बैठो। अरे आ रहा हूँ फ्रैंकली, मैं आ रहा हूँ। देखिए रात भी होने वाली है, घर चल के देखेंगे हमारी घर की लाइट। हाँ भाई साहब रात भी होने वाली है, अब आएगा ना मजा। भाई घर में जाके देखेंगे कि हमारी लाइट काइजर कैसी चमक रही है, मतलब कि यार मजे आ जाएगा। लेकिन उससे पहले ये देखो यार हमारी जो गाड़ी है उसमें यार हम लोग ने आरजीबी लाइट जो लगाई है ना वो गाइजर कितनी कमाल की ग्लो कर रही है। मतलब कि गाइजर हर समय हर सेकंड अलग अलग लाइट ग्लो कर रही है। ऐसी आरजीबी कार दोस्तों आप लोग ने कभी भी नहीं देखी होगी, अगर देखे तो कमेंट करके बताओ। ऐसी एक लौती गाड़ी है हमारी पूरी लॉस सैंटोस में, क्या मॉडिफिकेशन हम लोग ने कराई है SHINCHAN. हाँ फ्रैंकली भैया बात तो सही है, ये मॉडिफिकेशन लग बहुत कमाल की रही है।
भाई सच में यार मजा ही आ गया मुझे ये मॉडिफिकेशन कराने में। शुक्रिया SHINCHAN, तूने मुझे ये मॉडिफिकेशन के बारे में याद दिलाया, तो वरना तो गाइस यार मैं तो भूल ही गया था कि भाई हम लोग यार अपनी कार में आरजीबी लाइट को भी फिक्स करना है। चलो तो यार अब जल्दी से घर चलते हैं, अंधेरा होने ही वाला है। चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। गाइस ये देखो यार हम लोग घर आ चुके हैं और लाइटें तो देखो कितनी कमाल की लग रही है। SHINCHAN हाँ FRANKLIN भाई, जैसे जैसे रात हो रहा है वैसे वैसे लाइटें अच्छी लग रही है। भाई एक काम करते हैं, गाड़ी को अंदर पार करते हैं, क्योंकि यार हमारी गाड़ी भी कीमती है ना, इसीलिए यार चलो अंदर पार कर दिया। और भाई साहब पार्किंग तो देखो क्या ही मस्त चल रहा है, मतलब कि सच में यार इन लोगों ने काम बहुत ही बेहतरीन किया है। चलो गाइस अब थोड़ा घर देख लेते हैं। भाई लाइटें तो हर जगह ही हर जगह है, मतलब सच में यार ये देखो दरवाजे में भी लाइटें लग चुकी है। और गाइस छत में चेक करके आते हैं, क्योंकि यार मैंने देखा था छत में भी लाइटें लगी है। और ये देखो छत में गाइस कितनी कमाल की लग रही है लाइटें, सच में गाइस मजे आ गया। और अपना घर तो देखो, मैं आपको थोड़ा सा झलक दिखाता हूँ। मैंने पानी के अंदर भी लाइट लगाई है, ये देखो क्या ही कमाल की लग रही है भाई साहब। चलो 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 दरवाजे से वापस आएंगे, मजा फिर से आएगा। लेट्स गो, वापस चलो वापस चलो, इधर आओ भाई। चलो यार एंट्री लेते हैं दोबारा से और देखते हैं घर के अंदर की लाइट कैसी है। एंट्री में भाई लाइट ही लाइट है, जो भी लोग आएगा लाइट से पागल हो जाएगा। अब यार नीचे आ जाओ, नीचे यार कितनी कमाल की लाइट है। चॉप भी देख रहा है कि भाई चल क्या रहा है। और यहाँ पे लाइट, यहाँ पे लाइट, मतलब कि दीपावली का गाइस पूरा का पूरा लाइट है लाइट है। और पानी के अंदर भी लाइट है दोस्तों, ये देखो, मतलब कि हम लोग ने पानी के अंदर भी लाइट लगा दिया है। सच में लग रही है ना कमाल की। भाई यार मैंने ऐसी दीपावली कभी नहीं मनाई। चलो यार इधर भी लाइट लग गई और इधर भी गाजर अच्छे से जल रही है। अब एक काम करते ऊपर जाके चेक कर लेते हैं, ऊपर लाइट अच्छे से जल रही है ना। अगर एक भी फ्यूज हुई ना तो दोस्तों अभी बदल देंगे, क्योंकि आपको पता है दीपावली के टाइम में मैं नहीं चाहता गाजर कि एक भी फ्यूज खराब निकले। ओके, इतना टाइम बाद हम लोग धूमधाम से दीपावली मनाने वाले हैं। ऐसे तो गाजर आपको पता ही है हर साल गाजर कोई ना कोई वायरस आकर के दीपावली खराब कर देता था। ये देखो बाहर में भी गाजर मस्त लाइट जली हुई है। सच में गाजर अब आने वाला है मजा, क्योंकि हम लोग गाजर अब पटाखे जलाने वाले हैं, मतलब कि पटाखे फोड़ेंगे। अरे क्या सच में FRANKLIN भैया, लेकिन थोड़े से ज्यादा नहीं, समझे। तो चलो तो गाइजर रॉकेट फोड़ते हैं। तो ये देखो हम लोग ने रॉकेट निकाल लिया। अब गाइजर इसे फोड़ते हैं, ऊपर गया और गाइजर ये देखो आसमान में क्या ही मस्त लाइट जला है। ये देखो भाई सच में गाइजर ये रॉकेट बहुत ही आसमान में आतिशबाजी कर देता है कमाल का। हाँ FRANKLIN भैया रॉकेट तो है कमाल का। सच में गाइजर आप सभी लोगों को दोस्तों हैप्पी दीपावली एडवांस में। अभी तो गाइजर आप लोग कमेंट करके बताना कि हम लोग गाइजर दीपावली में क्या करनी चाहिए। SHINCHAN एक काम करते ना, दीपावली हम लोग पार्टी रखे कि अपने घर में इतनी अच्छी लाइट है, इतने सारे पटाखे हैं, बस खाने पीने का इंतजाम करना पड़ेगा। हाँ FRANKLIN भैया बात तो सही है, पार्टी रखते हैं। ओके तो दोस्तों नीचे कमेंट करके बताना कि दीपावली के दिन हम लोग गाइजर पार्टी रखनी चाहिए कि नहीं, जल्दी से कमेंट करके बताओ। और गाइजर हमारा दीपावली का, तो दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट करके बताना जो हमारा दीपावली का सजावट है वो आपको कैसा लगा। अगर पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना। ओके तो गाइजर दीपावली का और भी एपिसोड आने वाला है तो इसका इंतजार करना। चलो तो गाइजर आप सभी लोग को एडवांस में हैप्पी दीपावली। हाँ दोस्तों आप लोग भी हमें कमेंट करके हैप्पी दीपावली लिख दो। ओके तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।